Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Neurobion Forte tablet के बारे में, इसमें पाए जाने वाले इंग्रेडिएंट या कंटेंट्स के बारे में, इसका इस्तेमाल कब किया जाता है, किन किन केस में Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल किया जाता है, इसका डोज क्या क्या होता है या या फिर इसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकते हैं, उसके बारे में हम आज डिटेल से बात करेंगे। अगर सबसे पहले हम Neurobion Forte के कंटेंट्स यानी कि इंग्रेडिएंट के बात करें तो इसमें thiamine, riboflavin, pyridoxine, cyanocobalamin, nicotinamide और कैल्शियम पाया जाता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें थायमिन की, तो थायमिन Neurobion Forte में टेन एम जी पाया जाता है। वहीं riboflavin ten M G, pyridoxine three M G, cyanocobalamin fifteen microgram और वहीं निकोटिनामाइड फोर्टी फाइव एम जी और कैल्शियम फिफ्टी एम जी पाया जाता है। सबसे पहले अगर हम बात करें Neurobion Forte में पाया जाने वाला निकोटिनामाइड के बारे में, तो निकोटिनामाइड को हम विटामिन बी थ्री या नियासिन के नाम से भी जानते हैं। और निकोटिनामाइड जो होता है हमारे शरीर में एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है। वहीं Neurobion Forte में पाया जाने वाला साइनिकोबालामिन जो है वह हमारे शरीर में ब्लड सेल के प्रोडक्शन में, बोन मैरो में जो ब्लड सेल बनता है उसके प्रोडक्शन में यह काफ़ी सहायक होता है। वहीं Neurobion Forte tablet में पाया जाने वाला पायरिडॉक्सिन, जिसे हम विटामिन बी सिक्स के नाम से भी जानते हैं, यह जो है हमारे शरीर में एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। और पायरिडॉक्सिन हमारे हेल्दी नर्व्स के लिए, स्किन के लिए और रेड ब्लड सेल्स के लिए काफ़ी आवश्यक होते हैं। Pyridoxine has been use to maintain nerves. किसी पेशेंट को पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो रखा होता है तब ऐसे कंडीशन में हम Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर अब हम बात करें Neurobion Forte tablet के क्लास के बारे में या क्ला Neurobion Forte tablet किस ग्रुप से बिलोंग करता है, तो Neurobion Forte tablet जो है मल्टीविटामिन के ग्रुप से या सप्लीमेंट के ग्रुप से बिलोंग करता है। और Neurobion Forte tablet में विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन B complex पाया जाता है और इसका इस्तेमाल जो है vitamin deficiency या विटामिन से रिलेटेड कोई भी इशू के लिए किया जाता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं Neurobion Forte tablet के इस्तेमाल के बारे में कि Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल किन किन केसेस में या किन किन जगहों पे किया जाता है। तो सबसे पहला जो इसका इस्तेमाल होता है Neurobion Forte tablet का, इसका इस्तेमाल vitamin deficiency में किया जाता है और इन्हेंस और boost immunity. Neurobion forte tablet जो होता है वो हमारे इम्यूनिटी को इन्हेंस करता है और बूस्ट करता है।
अगर अगला हम बात करें Neurobion Forte tablet के इस्तेमाल के लिए तो यह ट्रीट बॉडी वीकनेस, किसी पेशेंट को बॉडी वीकनेस हो रखा होता है तब ऐसे कंडीशन में हम Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल करते हैं। फटीग, जब हम फटीग फील करते हैं, कोई पेशेंट फटीग फील करता है तब वैसे कंडीशन में हम Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। जॉइंट्स हेल्थ, हेल्थ जो जॉइंट्स का जो हेल्थ होता है उसके लिए या जॉइंट्स में पेन वगैरह के लिए भी Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल किया जाता है। Enhance body growth, Neurobion Forte tablet जो होता है वो हमारे बॉडी के ग्रोथ में काफ़ी सहायक होता है। Improve body function, Neurobion Forte tablet body के फंक्शन को इम्प्रूव करता है। पेरिफेरल न्यूरोपैथी में भी Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल किया जा सकता है। Neurobion Forte tablet जो होता है वो मदद करता है रिकवरी में, किस चीज़ से, किसी भी बीमारी से रिकवरी में या कोई भी डिजीज़ कंडीशन से रिकवर करने में यह काफ़ी सहायक होता है। वहीं इसका इस्तेमाल आप जनरल हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए भी कर सकते हैं। Important for the proper functioning of nervous system, nervous system के प्रॉपर फंक्शन के लिए Neurobion Forte tablet काफ़ी अच्छा दवा है। इम्यून डिफिशियंसी डिसऑर्डर, कोई भी इम्यून से रिलेटेड कोई भी डिफिशियंसी डिसऑर्डर होता है तब ऐसे कंडीशन में हम Neurobion Forte tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। और Neurobion Forte tablet जो होता है वो हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को, इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। तो चलिए अगर अब हम बात करें Neurobion Forte tablet के डोज के बारे में, तो Neurobion Forte tablet को हमें दिन में एक बार लेना होता है या आपके डॉक्टर जैसे सलाह देते हैं उसके हिसाब से आप Neurobion Forte tablet का सेवन कर सकते हैं। अगर Neurobion Forte tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो Neurobion Forte tablet का साइड इफ़ेक्ट के रूप में हमें नोजिया देखने को मिल सकता है और साथ में वॉमिटिंग देखने को मिल सकता है। कभी-कभी Neurobion Forte tablet लेने के बाद हमारे स्किन में रैशेज देखने को मिल सकते हैं जिसमें ईचिंग हो सकता है और Neurobion Forte tablet खाने के बाद आपको कभी-कभी डिजीनेस का भी महसूस हो सकता है। डिक्रीज एपेटाइट, क्योंकि Neurobion Forte एक मल्टीविटामिन है और सप्ली सप्लीमेंट है, तब ऐसे कंडीशन में अगर आप लगातार कुछ दिनों से Neurobion Forte tablet ले रहे होंगे तब ऐसे कंडीशन में आपकी भूख जो है कम हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, अगर अब हम बात करें कि Neurobion Forte किन किन केसेस में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, तब ऐसे कंडीशन में जब सीवियर रीनल इम्प्लामेंट इम्पेयरमेंट हो रखा हो तब ऐसे कंडीशन में हमें Neurobion Forte का इस्तेमाल नहीं कर, करना चाहिए। Hyper sensitivity of any of its supplement, जो Neurobion Forte में पाए जाते हैं supplement vitamin B six, B three और पायरिडोक्सिन, ये सब किसी भी कंटेंट से अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी है तब ऐसे कंडीशन में आपको Neurobion Forte नहीं लेना चाहिए।
तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई हो। आप हमसे जुड़ सकते हैं या हमसे ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं। चाहे तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं या हमारे ऑफिशियल जीमेल आईडी ईमेल पे हमें मैसेज कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है contact dot doctor Majeed at the rate Gmail dot com या आप हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करके ऑनलाइन कंसल्टेशन के लिए हमें ज्वाइन कर सकते हैं। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you. Jai Hind.